वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
Hello everyone, welcome you all to study for civil services. और अपनी जो डेट हो गई है आज की, वो हो गई है 19 दिसंबर। 19 दिसंबर को क्या-क्या हमसे पूछा जा सकता है, इस समय हमारे क्या-क्या इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स होंगे, क्या-क्या सवाल बन सकते हैं हमसे, हम सारा कुछ एक साथ देख लेते हैं। और अगर आपको ये ग्रुप पीडीएफ चाहिए, जैसे बहुत से बच्चे कहते हैं कि हमको पीडीएफ चाहिए इसकी, तो आप इस पीडीएफ को इसके थ्रू, नंबर आपके सामने है, उसके थ्रू आप कभी भी पीडीएफ को ले सकते हो। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, टेलीग्राम पे सारा कुछ हम लोग जो है वो अपनी इंफॉर्मेशन को देते हैं। अगर आप में से कोई भी स्टूडेंट यहाँ पे अपनी इंफॉर्मेशन को ग्रांट करना चाहता है, कुछ भी यहाँ पे सोर्स चाहिए, तो आप, अ, टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हो। बाकी हमारे इंपॉर्टेंट ये हैं छह लॉ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स। आज मैंने काफी टॉपिक्स जो हैं वो आईआर से लिए हैं, जैसे कि इंडिया और ओमान के बीच के संबंध, इंडिया और मालदीव्स के बीच के संबंध, यमन का हूती विद्रोह, इंडिया का एक्सपोर्ट संकुचन, इथेनॉल, एंटी टेरर लॉ। ठीक है, तो देख लेते हैं हम लोग हमारे इंपॉर्टेंट सभी आर्टिकल्स को, जिसमें सबसे पहला है इंडिया और ओमान का। क्यों? क्योंकि 16 दिसंबर से सुल्तान हैताम बिन तारा-, तारिक जो है ओमान के, वो भारत में विजिट कर रहे हैं और उनके विजिट हमारे लिए जरूरी हो जाएगी। और क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीजें बन सकती हैं उससे जुड़ा हुआ, वो हम लोग अभी आपके सामने ही मैं बता दूंगी कि क्या हमसे पूछा जा सकता है इसके ऊपर। समझे बात को सब लोग? चलो, अभी हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी गए थे, ठीक है। ए, ओमान जो है वो हमारे लिए क्यों जरूरी है? काफी नजदीक पड़ता है हमसे, और पहले के समय में भी हमारे उनके साथ रिलेशंस बुरे तो नहीं मैं कहूंगी, कभी भी ऐसा नहीं रहा कि बहुत बुरे से हमारे उनके साथ कोई संबंध रहे हों। संबंध तो अच्छे ही रहे हैं उनके साथ, लेकिन हमने उनके साथ ना, मैं बताऊंगी, हमने उनके साथ, अ, बहुत सारे ना, आप कह लो कि ऑपरेशंस भी बहुत करे हैं हमने उनके साथ, बड़े ऑपरेशंस करे हैं। अभी उनके साथ बायलैटरल टॉक्स चल रही हैं, अग्रीमेंट और कॉम्प्रिहेंसिव पार्टनरशिप वगैरह की जाएगी, काफी सारे डिस्कशंस वगैरह किए जाएंगे। वैसे पास तो नहीं है इतने, लेकिन कल्चरल लिंक्स बहुत पुराने हैं। गल्फ रीजन में ही ये लोकेटेड है, ठीक है। ओमानी पोर्ट का एक्सेस भारत को भी यहाँ पर दिया गया है।
तो इनके साथ हमारे रिलेशंस की मैं बात करूँ इंडिया ओमान के, तो हमेशा इनके रूलर्स के साथ हमारे रिलेशंस काफी क्लोज रहे हैं और काफी फेवरेबल एटीट्यूड ही देखने को मिला है। ओमान जो है वो रीजनल अगर मैं एरिया की बात करूँ, कोल्ड वॉर के बाद से जब से अर-, अरब कंट्री इंडिया की तरफ काफी ज्यादा झुकाव में है, दुविधा में भी रहे थे, तब ओमान ने हमेशा से इंडिया के साथ अपना रिलेशन अच्छा रखा। चाहे कभी दिक्कतें भी आई ना, संघर्षग्रस्त समय भी रहा है ना, फिर भी उन्होंने काफी अच्छे से हमारे साथ रहे हैं। ओमान की फॉरेन पॉलिसी भी इंडिया के साथ काफी अच्छे से रही है, काफी बढ़िया रिलेशंस हमने जीसीसी गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल उनके साथ रखने की कोशिश करी है। ठीक है, इंडिया ओमान आपस में दोनों कंट्रीज जो हैं बहुत टाइम से स्ट्रैटेजिक रिलेशंस को यहाँ पर प्ले, प्ले करते हुए जी ट्वेंटी की जो हमारी पार्टनरशिप है जी ट्वेंटी वाली, उस जी ट्वेंटी पार्टनरशिप में भी इंडिया को, इंडिया ने ओमान को as a guest nation invite किया हुआ है। तो इसी से हम कह सकते हैं कि रिलेशंस जो है वो प्रोग्रेस पे है, फ्री ट्रेड अग्रीमेंट हो चाहे कैसा भी हो, काफी है। और अच्छा, मैं एक और बात बता दूं, जो अभी आए हुए हैं, पहली बार ओमानी रूलर इंडिया में आए हैं 1997 के बाद, तो करीब 20 से 25 सालों के बाद ये अग-, ये एक विजिट हुई है। और कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप अग्रीमेंट का साइन होने की पूरे पूरे आसार। ठीक है, और इंडिया जो है काफी बड़ा एक्सपोर्ट करता है यहाँ पर। 80% इंडिया के जो गुड्स आते हैं ओमान में जो, जो भेजे जाते हैं उस पे 5% की इंपोर्ट ड्यूटी लगती है। कितना परसेंट? 5%, जिसमें सबसे ज्यादा हम वहां पे कपड़े, textiles, electronics, machine, iron, steel, इनको सबसे ज्यादा हम यहाँ पर बेचते हैं। ठीक है, अगर मैं 2022 और 23 के आंकड़ों की बात करूं तो इस मुताबिक हमने ओमान और इंडिया ने आपस में कुल मिला के 12.3 बिलियन डॉलर का ट्रेड किया है। ठीक है, तो दोनों के बीच में काफी सारे ट्रेड चल रहे हैं। और साथ ही साथ इंडिया ने यहाँ पर ओमान की एम्बेसी मुंबई में 1976 में बनाई थी और ओमान ने भी 1972 में। तो इस तरीके से दोनों कंट्रीज की डिस्कशंस जो है वो खूब खूब चल रही हैं। ठीक है भाई, डिफेंस के भी अगर मैं बात करूँ रिलेशंस के मामले में, तो इनके साथ हमारे अग्रीमेंट्स एमओयू साइन हुए 2015 में, 5 में। और डिफेंस फोर्सेस के साथ हम लोगों ने एक्सरसाइज जो इनके साथ करनी शुरू करी है वो भी, मतलब आप कह लो कि एक्सरसाइजेस वगैरह हमने, मतलब पहली बार जो किसी हमने अगर मैं क्या कह लूँ अरब कंट्री के साथ अगर हमने कोई एक्सरसाइज करी है तो वो इन्हीं के साथ करी है सबसे पहली बार। ठीक है, और एक्सरसाइज जो है वो 3 अगस्त 2023 को अभी हुई भी थी। एक्सरसाइज थी M P X, maritime partnership exercise, Indian navy और रॉयल नेवी ऑफ ओमान में। ठीक है, और हमारी जो है आईएनएस विशाखापट्टनम वो हमने मस्कट ओमान को ऑलरेडी दी हुई है। ट्रेड की बात है, वो भी आपके सामने लिखा हुआ है, ट्रेड भी मैंने बताई दिया है। ट्रेड और कॉमर्स के रिलेशंस हैं, बायलैटरल ट्रेड काफी ज्यादा मैंने आपको बताया था पहुँच गया है, जॉइंट वेंचर स्टार्ट हो गए हैं। इंडिया ओमान में सेकंड नंबर पे, ओमान की मार्केट्स में सेकंड नंबर पे सामान इंडिया की तरफ से ही जाता है चाइना के बाद। चाइना के बाद सेकंड नंबर पे इंडिया का ही एक्सपोर्ट वहाँ पे पहुँचता है। फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट्स भी बढ़ेंगे। India Middle East Europe connectivity जो हम लोग स्टार्ट करें इस बार के बजट में भी कहे थे, उसमें हम जी ट्वेंटी के बाद जो हमने कहा है उसमें ये प्रोजेक्ट्स को स्टार्ट किया जाएगा, स्ट्रेंथन किए जाएँगे। काफी सारे अग्रीमेंट दोनों एक दूसरे की विजिट पे करते हैं। एक प्राइवेट कंसोर्टियम है सेज के नाम से, ये भी आपको पता होना चाहिए। प्राइवेट कंसोर्टियम का मतलब होता है प्राइवेटली रन करने वाली कोई चीज, जैसे कि सेज है, ठीक है। सेज एक फुल फॉर्म आप देख लो, साउथ एशिया गैस एंटरप्राइज। ये ओमान और इंडिया के बीच में पाइपलाइन का प्रोजेक्ट है, दस साल पुराना प्रोजेक्ट है, लेकिन अभी काफी ज्यादा इसमें चेंजेस आ रहे हैं कि अब इसको कैसे और ज्यादा मैच्योर करें। तो इस तरीके से ये इंडिया और ओमान के रिलेशन थे जो फर्स्ट हमने रिलेशंस को कवर किया है। ऐसे ही हम सेकंड रिलेशंस को भी कवर करेंगे, that is India और मालदीव्स के रिलेशनशिप, जिसमें वो लोग 2019 के मेमोरेंडम को अभी 2023 में वो खत्म होने वाला है, उसको रिवाइव कराने के लिए जो है मालदीव्स की कैबिनेट ने ये चीज डिसाइड करा है कि हम इसको नहीं दोबारा से रिवाइव करेंगे, ठीक है। हाइड्रोग्राफिक सर्वेस पे हम लोगों ने इंडियन नेवी और मालदीव्स की फोर्सेस ने यहाँ पर तीन सर्वेस को जो है अंजाम देने की बात कही थी। तो अभी ये न्यूज में आया है कि जो ये हाइड्रोग्राफिक सर्वेज होते हैं, हाइड्रोग्राफिक सर्वे का मतलब क्या होता है, सर्वे वगैरह करना, मतलब कि नेविगेशन को, मरीन में जो कंस्ट्रक्शन हो रहा है उसको नापना, उसका सर्वे देखना, ऑयल कितना एक्सप्लोर हो सकता है, कितना उसके अंदर से उसको एक्सप्लोर किया जा सकता है, ड्रिलिंग की जा सकती है, वो हाइड्रोग्राफिक सर्वे कहलाता है। इंजीनियरिंग का एक कोर्स होता है इसके थ्रू, उसके थ्रू इसमें जो है लोग काफी अच्छे से काफी काम वाम भी करते हैं, बढ़िया। तो यहाँ पर इन्होंने इस डील को मना कर दिया, ठीक है, हम लोग इस डील को नहीं करना चाहते, ठीक है, 2019 में हुआ था, ठीक है। नेविगेशनल चार्ट बनाएँगे शिप्स के लिए, क्योंकि मालदीव्स पास में पड़ता है और काफी टूरिज्म भी इंडिया देता है वहाँ पर, और वहाँ पे तो ये बोल दिया क्रिटिक्स ने, इंडिया आउट कैंपेन चला दिए वहाँ पर, ठीक है। तो इंडिया मालदीव्स के रिलेशन की बहुत पुरानी हिस्ट्री रही है, 1965 से चलते आ रही है, म्यूचुअल रिस्पेक्ट रही है, कल्चरल एक्सचेंज, टूरिज्म बहुत रहा है। और 2019 में हम लोगों ने साइन भी किया हाइड्रोग्राफिक सर्वे, जो कि बहुत बड़ा एक इंपॉर्टेंट स्टेप रहा इन रिलेशंस को बढ़ावा देने के लिए। लेकिन चैलेंजेस वही है, बहुत सारे आने लग गए। वहाँ की सरकार जो है एंटी इंडिया सरकार आने की वजह से लोगों के बीच में ये काफी ज्यादा रहने लग गया कि हमें नहीं करना, इनके साथ नहीं, चाइना इंडिया के साथ नहीं वर्क करना आगे।
इवन जो न्यू गवर्नमेंट बनी है वहां पर मोहम्मद मीजू की, इन्होंने ये भी बोला था इंडिया को कि अपने मिलिट्री पर्सनल जो आपने एम्प्लॉय डिप्लॉय किए हुए ना अपने मिलिट्री के लोग यहाँ पर, इनको वापस बुला लीजिए, यहाँ पर हमें नहीं चाहिए, ऐसा इन्होंने बोला। ठीक है, तो इस तरीके से ये चीजें हैं। प्लान्ड था इसमें 2023 में हमें कि इसको रिन्यू करना था, ट्रेनिंग करते, सर्वे करते, ये सारी चीजें, बट हुआ नहीं। ठीक है, ऐसा नहीं कि सिर्फ मालदीव के साथ हमारे ऐसे हैं, हम लोगों ने म्यांमार, श्रीलंका, बांग्लादेश के साथ भी ऐसे सर्विस किए हुए हैं, लेकिन वहां पर हमारे सर्विस चल रहे हैं, ऑन गोइंग सर्विस है, रुके नहीं है जैसे मालदीव में रुक गए। ठीक है, तो हाइड्रोग्राफिक सर्वे पैक्ट को एंड कर दिया मालदीव ने, अपने को ये पूरा इंफॉर्मेशन अच्छे से रची हुई होनी चाहिए। ठीक है, इंडिया की अग्रीमेंट्स और कंट्री के साथ भी हैं, फर्स्ट नहीं है ये बात। इसके पीछे क्यों, क्या उन्होंने ऐसा क्यों किया? सबसे पहला वहां का जियोपॉलिटिकल स्ट्रक्चर, वहां की सरकार का जो चेंज हुआ, वहां का रिजाइम चेंज हुआ, वो रिजाइम जो अभी वहां की सरकार मोहम्मद मीजू आए हैं, प्रोग्रेसिव पार्टी ऑफ मालदीव के पीपीएम पार्टी से आए हैं, वो वो प्रो चाइना देखे गए हैं। ठीक है, जबकि इनके पहले के जो थे प्रेसिडेंट सोहिल, वो इंडिया से काफी फ्रेंडली थे, लेकिन अभी जो आए हैं वो प्रो चाइना है। जियोपॉलिटिकल स्ट्रक्चर काफी बढ़ गया है, जो चाइना का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है उस पर इनका फोकस ज्यादा चल रहा है। इंडिया आउट कैंपेन शुरू हो गए, तो आगे आने वाले समय में इंडिया और मालदीव्स के रिलेशन को और ज्यादा रिवाइव करने की जरूरत है गवर्नमेंट को। जितना ज्यादा रिवाइव होगा ये चीज उतना बेनिफिट पहुंचाएगा हमें, आगे चल के हमें काफी अच्छा एक स्कोप दे सकता है, राइट। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले आर्टिकल की तरफ, वो है यमन के हूथी रिबेल्स। यमन के हूथी रिबेल्स काफी न्यूज में चल रहे हैं कि ये क्या है, इसको एक बार देख लेंगे। हूथी के, इनकी प्रोनाउंसिएशन जो है वो हूती है, ठीक है। अभी ये ये जो पूरा रीजन है ना, वहां पे काफी सारी चीजें चल रही हैं। हूती मूवमेंट कहा गया है और जिसको अंसार अल्लाह के नाम से भी गया है। ये शिया इस्लामी पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन है, यमन में निकल के आई है। ज़ैदी शिया के जो लोग हैं वो यहाँ पर इसको लीड कर रही हैं, जिनके लीडर में से एक है हुसैन अल हूती और अब्दुल मलिक अल हूती, ठीक है। इसीलिए इसीलिए इनके नाम से हूती ट्राइब्स के ज्यादा ज्यादी शिया के जो ट्राइब्स के लोग हैं वो यहाँ पर आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हुआ क्या है, अभी यमन के हूती के जो रिबेल्स हैं उन्होंने जो रेड सी है वहां पे लाइबेरिया के जो एक मालवाहक जहाज है अलद सराहा, उस पर हमला किया है, जिससे जहाज के डेक पर काफी बड़ी आग लग गई, ठीक है। तो उन्होंने बोला कि हम लोग इसराइल पे प्रेशर बनाने के लिए काम कर रहे थे। तो हूती ट्राइब्स न्यूज में आ गए। यमन आपको पता ही है, यमन और ओमान, आज के लेक्चर में हमने ओमान भी पढ़ा, तो यमन और ओमान आपस में पड़ोसी देश की तरह है, ठीक है।
यमन जगह ही ऐसी है, वहां पे कुछ ना कुछ कॉन्फ्लिक्ट होते रहते हैं, ये पढ़ो आप लोग। हूती मूवमेंट्स अंसर अल्लाह के नाम से, सपोर्टर्स ऑफ गॉड, गॉड के सपोर्टर्स, यहाँ से ये नाइनटीन नाइनटीज में निकल के आई थी। जैदी शियास के तहत हूती ट्राइब्स ने स्टार्ट किया। मिलिट्री रिबेलियन है जिसमें ज्यादा शिया हूती, इन लोगों ने नदर्न यमन में एक सिविल वॉर यहाँ पे स्टार्ट कर दिया। इन्होंने कार्गो शिप रेड सी में, रेड सी ऐसे बना हुआ है, उसके इस तरफ से ओमान है, इधर यमन है, दोनों टच करते हैं बाउंड्री। वहां पर जो है वाटरवेज पे काफी बड़े अटैक्स अब होने लग गए हैं। उन्होंने वहां पर मिसाइल जो है वो दागी और उस तरीके से काफी बड़ा इम्पैक्ट पड़ता है इसके ऊपर। तो आपको हूती ट्राइब्स के बारे में पता होना चाहिए। इनके लीडर आपको मैंने बताया अब्दुल मलिक हूती, ये काफी बड़ी लीडिंग फिगर है इस पूरे इस चीज में, ठीक है ना, ठीक है। और हूती जो है वो यहाँ पर काफी न्यूज में है, इन्होंने मिसाइल्स, ड्रोन अटैक सऊदी की सिटीज पे काफी ज्यादा करे हैं, ठीक है ना। चलो अगला देखो, इंडिया का एक्सपोर्ट कॉन्ट्रैक्शन। इंडिया का जो एक्सपोर्ट मर्चेंडाइज है, निर्यात जो है भारत का, वो घट गया है 2.83% घटकर 33.9 बिलियन डॉलर हो गया, जबकि आयात जो है इतना हो गया। अब वही बात है ना यार, हमारी सैलरी तो है बहुत कम, लेकिन हमारे खर्चे एक्सपेंडिचर जो है वो है ज्यादा, तो ऑब्वियस ही बात है सेविंग्स तो होंगी नहीं और नुकसान ही होगा। तो यहाँ पे भी यही हो रहा है, हमारी जो चीजें आ रही हैं, ठीक है, वो कम है, लेकिन हमारा जो एक्सपोर्ट है ना वो और कम हो गया है, ठीक है। एक्सपोर्ट बढ़ने की जरूरत है, अगर एक्सपोर्ट बढ़ेगा और इम्पोर्ट घटेगा तभी देश को फायदा होगा। इंडिया का ट्रेड डेफिसिट जो है वो तेजी से कम होकर के इतना हो गया है, अक्टूबर में इतना था, अब कम हो गया ये चीजें, ठीक है। वाणिज्य सचिव जो है उन्होंने ये बोला कि भारत के व्यापार को वैश्विक संदर्भ में देखा जाना चाहिए। मंदी के बावजूद भी भारत ने इतना ऐसी चीज हासिल करी है, ठीक है ना। चीफ इकोनॉमिस्ट ने भी यही बात बोली कि पहले काफी डाउन थे, एक्सपोर्ट्स डाउन हो गए, इंपोर्ट डाउन हो गए, तो इंपोर्ट कॉन्ट्राडिक्शन हो गया। मतलब हुआ क्या है कि निर्यात में कमी से निर्यात में कमी आई है और मंदी भी इससे आ सकती है। विदेशी मुद्रा का प्रवाह अर्थव्यवस्था में कम हो जाता है, जिससे भुगतान संतुलन, बैलेंस ऑफ पेमेंट काफी प्रभावित हो जाता है, नेगेटिव में चला जाता है ट्रेड डेफिसिट होने की वजह से, ठीक है। तो ये तो हो गया एक्सपोर्ट रिडक्शन, लेकिन इसके कुछ पॉजिटिव साइड्स भी यहाँ पे बताए गए हैं कि इसका कुछ एक पॉजिटिव इम्पैक्ट भी हमें देखने को मिल सकता है, जिसमें जो है पॉजिटिव साइड को अगर हम देखें तो इससे डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज को काफी बढ़ावा मिलेगा और बाहर की जगह जो है उनको, हमारी जो एरियाज हैं, हमारी जो प्लेसेस हैं, उनको हमारे डोमेस्टिक पीपल जो इसको यहाँ पर काम करते हैं उनको काफी यहाँ पर इंक्रीमेंट देखने को मिलेगा, राइट एवरीवन। तो ये भी एक छोटा सा फैक्ट आपको पता होना चाहिए। हाल फिलहाल में वैसे ये चीजें इतनी न्यूज में नहीं है, बेसिक बेसिक चीजें थी, अगर आप इसको भी लर्न कर लोगे अच्छे से तो उतना भी आपके लिए इनफ है, ठीक है।
ला अभी यू टर्न इथेनॉल के ऊपर रिसेंटली गवर्नमेंट ने यहाँ पर जो है बैन कर दिया use of sugar cane juice to make ethanol. Sugar cane juice B heavy molasses जो है वो इथेनॉल प्रोडक्शन के लिए अलाउ किए जाएँगे, ठीक है। लिमिट सेट कर दी है 17 लाख टन के ऊपर, और इसमें हम लोग शुगर केन जूस और बी हैवी जूस मोलासिस के ऊपर कितना इथेनॉल कितना रेशो रहेगा उस पर अभी भी मीटिंग्स चल रही हैं, डिसाइड किया जा रहा है कि कितना अमाउंट में होना चाहिए, ठीक है। इथेनॉल प्रोडक्शन जो है वो काफी इंपॉर्टेंट है हमारा, जैसे कि अभी हमने दुबई डिक्लेरेशन में भी डिसाइड किया है, तो उस हिसाब से हमारा इथेनॉल प्रोडक्शन जो है वो उस पर डिपेंडेंसी हमारी कम होनी चाहिए, एनर्जी सिक्योरिटी। तो इथेनॉल प्रोडक्शन होगी, फार्मर्स शुगर केन फार्मर्स को भी बेटर होगा, क्लीन फ्यूल है, ग्रीन हाउस गैसेस के एमिशंस, हमारा क्लाइमेट चेंज का टारगेट, जितनी भी हमारी सारी चीजें होती हैं वो हमारी एक बेटर अपॉर्चुनिटी में देखने को मिलेगी, ठीक है। तो वही है, वही चीजें इसमें लिखी हुई हैं। इथेनॉल प्रोडक्शन जो है वो क्रूड ऑयल और इन सब चीजों में काफी हेल्प करता है, भारत की शुगर केन इकोनॉमी को भी काफी अच्छा रखेगा, लेकिन इसके नेगेटिव इम्पैक्ट भी है, सिर्फ पॉजिटिव ही नहीं है। मोनोकल्चर हो जाएगा शुगर केन का, तो बाकी जो फार्मर्स होंगे वो भी शुगर केन पे चले जाएँगे वो, ठीक है। तो इस तरीके से भी प्रॉब्लमेटिक हो जाएगी, वो भी इस तरफ से ज्यादा फोकस करना शुरू कर देंगे, ठीक है। अगर कोई भी कृषि योग्य भूमि को केवल गन्ने की कृषि में ही अगर इस्तेमाल करोगे तो वहां का भूमि उपयोग खराब हो सकता है, नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। और साथ ही साथ इथेनॉल प्रोडक्शन का शुगर कितना रहेगा और डोमेस्टिकली हम लोग शुगर कितना रहेगा, वो सब चीजों पे भी काफी इम्पैक्ट पड़ सकता है, ठीक है। लास्ट आर्टिकल है एंटी टेररिज्म लॉ। मैंने वैसे तो आपको लास्ट क्लास में करवा दिया था, मैं शॉर्ट में एक्सप्लेन कर देती हूँ इस वाले को कि अभी जो है हम लोगों का एंटी टेररिज्म लॉ जो है उसको पास कर दिया गया है। वो ऑलरेडी पास था, लेकिन इसमें वही है, मैंने आपको जो है आज की क्लास में इसके बारे में डिटेल में एक्सप्लेन कर दिया था कि असल में ये चीज अभी क्या न्यूज में चल रही है और क्या इसका ऑब्जेक्टिव था, ठीक है। कोर्ट ने पूरे इसके बारे में बताया कि भाई हम लोग जो है, अ, यहाँ पर अभी हम कोई भी आपको नहीं देने वाले, आपको कोई भी हम यहाँ पर बेल अभी नहीं देने वाले हैं, मतलब बेल ग्रांट कर दिए, श्रीलंका के, अ, सिटीजन है, अ, ये कह करके उनको आप बेल नहीं दे रहे हो, तो ये सब चीजें हटा दी जाएँगी, ठीक है। हाई कोर्ट ने भी इसके बारे में बोला है, फहाद शाह केस था उसके ऊपर यहाँ पर भी इन्होंने बोला है, ठीक है। केस के बारे में अलग से वीडियो बनाई जाएगी और आपको मैं केस के बारे में एक्सप्लेन करूँगी कि एग्जैक्टली केस क्या है। बाकी यूएपीए एक्ट मैंने ऑलरेडी अपनी पिछली क्लासेस में एक्सप्लेन किया है, आप चाहो तो मैंने वीडियो पॉज करके इसको रीड भी कर सकते हो। यूएपीए जो है unlawful activities prevention act actually में है क्या।
आज का क्वेश्चन है हमारा भारत मंडपम पे। आप सभी लोग जानते हैं, सब लोग भली भांति परिचित हैं भारत मंडपम से। भारत मंडपम जो है ये जी ट्वेंटी में काफी बड़ी अट्रैक्शन रहा था और भारत मंडपम जी ट्वेंटी में असल में ये लॉर्ड विश्वेश, विश्वेश्वरा के कॉन्सेप्ट से निकल के आया था, ठीक है, वहाँ से निकल के आया था ये, तो वहीं से इस वर्ड को निकाल के हम लोगों ने इस्तेमाल किया था, ठीक है। ये लॉर्ड विश्वेश्वरा अनुभव मंटपा के कॉन्सेप्ट से निकल के आया था और जो अनुभव मंटपा था वहाँ पे जो लोग थे they were not elected by the people. Anubhav Mantapa जो बना गया था उसमें लोगों से इलेक्शंस नहीं होते थे। तो भारत मंडपम बहुत बड़े लेवल पे बनाया गया था दिल्ली के प्रगति मैदान में, जी ट्वेंटी का समिट जहाँ पे हुआ था। पिक्चर जरूर देखना जाके इसकी, बहुत से लोगों ने यहाँ पर आके अपनी पिक्चर्स भी क्लिक करी थी, जो बाइडेन, ऋषि सुनक, काफी सारे लोगों ने इनॉग्रेट किया था 26 जुलाई को और बहुत बहुत सी कंट्रीज ने आकर के यहाँ पे किया था। और यहीं पर ही एक नटराज का स्टैचू भी बनाया गया ब्रॉन्ज का। मैंने नटराज के स्टैचू को बहुत डिटेल में अपने वीकली करंट अफेयर्स में कवर अप किया है। ब्रॉन्ज का स्टैचू था, 27 फीट की उसकी हाइट थी, ठीक है, अष्ट धातु से बना था, 18 टन का। और ये सब याद रखिएगा। काफी फैसिलिटीज यहाँ पे दी गई हैं, जैसे सिडनी का ओपेरा हाउस है उससे भी बड़ी यहाँ पे फैसिलिटीज रखी गई हैं इस पूरे भारत मंडपम में। 2700 करोड़ की लागत पे इसको बनाया गया है, ठीक है भाई। तो स्टेटमेंट्स आप देख लो, इसमें दो स्टेटमेंट स्टार्टिंग की तो करेक्ट थी, थर्ड गलत थी, not elected था ना, हायर अथॉरिटीज चूज करती थी, वही जो मैंने बताया था आपको। फिर आता है world cities culture forum. Prelims में पूछे जाते हैं ये वाले सारे क्वेश्चन, जितने भी आप देख रहे हो, जितने भी आप पढ़ रहे हो, ये सब आपसे सिटीज में प्रीलिम्स में पूछे जाते हैं। वर्ल्ड सिटीज कल्चर फोरम को ज्वाइन करने वाली बेंगलुरु कर्नाटका की पहली भारत की सिटी बनी है जो यहाँ पे जुड़ गई थी, पहले ही जुड़ गई थी, मतलब अभी तो नहीं जुड़ी है, ये जून जुलाई में पहले ही जुड़ गई थी। ऑलरेडी इसके अंदर New York, London, Paris, Tokyo, Dubai, ये सब ऑलरेडी एडेड है। अब इसमें वर्ल्ड सिटीज कल्चर फोरम में बेंगलुरु इंडिया की भी जुड़ गई है, फोर्टी फर्स्ट नंबर की कंट्री ये बनी है। नया रास्ता मिला, बढ़िया मिला और अच्छे से यहाँ पे जुड़ गई है। असल में ये वर्ल्ड सिटीज कल्चर फोरम 2012 में लंदन के मेयर ने स्टार्ट किया था, ब्रिटिश क्वीन एलिजाबेथ के कहने पर, कि उन्होंने बोला कि भाई अर्बन सिटीज को एक साथ जोड़ करके अब एक नया पार्टनरशिप करके एक बढ़िया सा बनाते हैं ऐसे, तो एक अच्छी सोच के तहत उनको बनाया गया था। तीनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही लिखी हैं और वही आज का मेंस का क्वेश्चन भी है कि वर्ल्ड सिटीज कल्चर फोरम से जुड़ने पर, ठीक है, बेंगलुरु को क्या फायदा मिलेगा, सिटी के कल्चरल लैंडस्केप पे क्या बेटर होगा। तो आप बता सकते हो पहले कि कब कब बना, कैसे है। फिर आप बताओगे बैंगलोर, जिसको हम लोग निकनेम में सिलिकॉन वैली के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि ये भारत की टेक्नोलॉजी में बहुत बड़ा एक्सपोर्ट का काम करता है, जहाँ पे तीस से ज्यादा गवर्नमेंट और प्राइवेट के म्यूजियम हैं जो कि सिटी की बहुत बड़ी कल्चर हिस्ट्री को दिखाते हैं। इसे गार्डन सिटी भी कहा जाता है, जहाँ पे botanical gardens, Lal Bagh, Cubbon park जो कि एक ग्रीन सिटी का काम करते हैं। बहुत से फेस्टिवल्स भी यहाँ मनाए जाते हैं, जिससे वर्ल्ड लेवल पे एक रेप्यूटेशन जो है वो हमारी जाती है। टेक और कल्चर का हब सदर्न इंडियन स्टेट की कर्नाटका का कैपिटल चेंज की तरफ बात करता है। उसमें बहुत अच्छा, आप बेंगलुरु के यहाँ पे बता सकते हो, यहाँ पे बहुत बड़ा हब बनाया गया जहाँ पे events, lecture, exhibition, circus, urban living lab, artist, scientist, chefs, gardeners, सबके लिए एक अलग से जो है वो एक प्लेस बनाया गया है। तो एक फ्यूचर के रिस्पेक्ट में बहुत बड़ा कल्चरल ऑफरिंग्स हैं जिसमें एक वाइब्रेंट कल्चर हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। तो प्रीलिम्स और मेंस दोनों के लिए जरूरी है ये वाला आर्टिकल। मैं ऐसा कहूँगी कि प्रीलिम्स के लिए ज्यादा जरूरी है, तो आप लोग प्रीलिम्स के लिए पहले पढ़ के जाएंगे, बाकी फिर आप मेंस में ही मैंने आपको बता ही दिया है कि ये हमारे लिए काफी बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट रहा है। और इससे क्या होता है कि जो वर्ल्ड सिटीज कल्चर फोरम है ये एक, एक टूरिज्म, वेलबींग, इकोनॉमिक ग्रोथ का एक सिंबल माना जाता है। तो उसे रिसर्च करना, सिटी पार्टनर्स बन जाना, एक्टिविटीज का ऑर्गेनाइज होना, समिट्स होना उस स्टेट में बढ़ जाता है। तो सिग्निफिकेंस इसमें यही है, हमारी आइडेंटिटी कभी लॉस नहीं होगी और हमेशा इस पार्ट में होने के तहत जो बाकी सिटीज हैं और न्यूयॉर्क, टोक्यो, इनके साथ हम लोग भी जुड़ जाएंगे और हमारी बहुत अच्छी कल्चरल आइडेंटिटी बनेगी। Bengaluru will have a seat at the table, जहां पे नए फ्यूचर प्लान्स में बेंगलुरु भी पार्ट बन सकता है, समझे। तो इससे बेंगलुरु को एक थ्राइविंग ग्लोबल कल्चरल मेट्रोपोलिस में हेल्प मिलेगा। Climate change, affordable housing, cultural life, architectural heritage, इन सबको प्रिजर्व करने में एक नया मौका मिलेगा। तो ये सब थे आपके जो आपको आज कंप्लीट करना था, ठीक है। अपना कंप्लीट कीजिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बताइए। आपका तो सिर्फ एक मिनट क्या, एक मिनट भी क्या, तीस सेकंड जाते हैं, उससे हमें बहुत अच्छी मोटिवेशन मिलती है। तो आप सभी लोग कमेंट करके मुझे जरूर बताएं कि वीडियो आपको कैसे लगी, ठीक है भाई। कंप्लीट कीजिए अपना यहाँ तक। मिलते हैं आप सभी लोगों से अगले लेक्चर में। धन्यवाद, शुक्रिया, जय हिंद।